कि देखे आप बिंडो फार्मेट करने से पहले हमको एक चीज़ डिसाइड करना पड़ता है हम लोग शीखना शुरूब कर चुके हैं वीडियो इटिंग करना वो वीडियो कोई भी हो सकता है चाहे हो साधी विवा का वीडियो हो चाहे किसी हैपे बड़े का वीडियो हो चाहे किसी जागरण का हो चाहे को कमीडी वीडियो हो चाहे कोई अल्बम का वीडियो हो किसी भोचपुरी गानी की शूटिंग हो उसकी इटिंग करना हो कोई चोटा मोटा सेजल बनाना है तो कोई भी वीडियो हो सकती है हर वीडियो की इटिंग आप कर सकते हैं हमारे इस ट्रेनिंग के वीडियो को जोईन करके जो की बिल्कुल फ्री है आपका एक भी पैसा खर्च नहीं होगा मैं आपको एक अच्छा वीडियो इटर बना के छोड़ूँगा और इस सारा काम आप अपने घर पे बैठे ही कर सकते हैं अगर आपके पास एक लेटाप और केम्प्यूटर है तो आप घर पे बैठके इस सारा कुछ सीख सकते हैं बिना एक रुपया खर्च किया ही और आप एक अच्छा वीडियो इटर बनके बहुत सारा पैसा भी कमा सकते हैं बहले ही आपको इडिटिंग के बारे में थोड़ा बहुत भी नालेज ना हो आप फोटो इडिटिंग भी नहीं करते हो computer के बारे में आप थोड़ा बहुत रुची रखते हैं चलाना जानते हैं तो हमारी वीडियो को देखकर आप बहुत कुछ सीख सकते हैं और एक अच्छा वीडियो इटर बन सकते हैं दोस्तों यह जो बीडियो सीडियो के लिए चलाया जा रहा है मतलब आप थोड़ा बहुत भी नालेज नहीं है वीडियो इटिंग का तो आप इस वीडियो को देखके बहुत को सीख जाएंगे मैं चाता तो आपको बहुत साट कट में बीडियो बनाके 10-15 मिनिट के अंदर ही मेन मेन इस्टेप बता के नेस्ट करो यह करो यहाँ पे करो वहाँ पांस से दस मिनिट का बीडियो बनाके आपको सब कुछ सिखा सकता था बट मैं यहाँ पर थोड़ा long वीडियो बना रहा हूँ चुकि मैं beginner लोगों को भी शिखा रहा हूँ ताकि मेरी वीडियो को देखकर beginner से beginner लोग भी video इटिंग का काम करना सीख जाए इसलिए मेरा वीडियो थोड़ा सा लंबा हो रहा है बहुत मैं बारीकी सी चीजों को बता हूँ एक दम step by step बताता जा रहा हूँ इसके पहले हमने तीन वीडियो देखा हुआ था पहला वीडियो मेरा था जो जीरो जीरो वाला ओ मोटिवेशनल वीडियो था कि आप इटिंग करके पैसा कैसे कमाएंगे चुकि हम लोग यह कोई PUBG नहीं खिलना सुरूं किये हैं हम ल मेरा जो वीडियो उन सब वीडियो से हट के होगा थोड़ा लंबा तो होगा लेकिन हम लोग बेलकुल बेसिक से जानकारी लेंगे एक दम एक एक step कोई भी ऐसा step नहीं छोड़ेंगे जो बाद में फशान हो मतलब मेरे द्वारा ट्रेनिंग लेने के बाद आप कहीं पर भी भी नहीं फसेंगे आपको मेरे भी help लेने की योतनी पड़ेगे इसलिए मैं step by step चल रहा हूँ इसके पहले हमने देखा था कि कैसे बिंडो आपको free में मिलेगा ओभी बिंडो की official website से कैसे आप उसको bootable बना पाएंगे पर ड्राइब के माध्यम से आज का जो step होगा इस वी जानकारी नहीं है तो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से सिखा दूँगा अगर ज़्यादा लंबा होगा तो हम इस वीडियो को दो भाग में divide कर देंगे चुकि लंबा वीडियो कोई देखना नहीं चाहता बट क्या करें हम आप लोगों को बहुत step by step चीज बता रहे है बहुत सरल भासा में समझा रहे हैं चुकि एक beginner लोगों को भी शिखा रहे हैं अगर आपको मेंडमेंट टोपिक सीखने हैं तो आप इस वीडियो को skip कर सकते हैं लेकिन आप एक तम जीरो से सीखना चाहते हैं तो मेरे वीडियो के साथ में बने रहेगा मेरे चैनल को subscribe कर लि होगा ओ सारी चीज हम बीच में बताते रहते हैं मेरा दावा है कि आप अगर मुझे श्रमय दे रहे हैं तो आप यहां से कुछ सीख कर जाएंगे कुछ नए चीज जरूर सीख कर जाएंगे चाहिए आप बहुत एक्सपार्ट हों चाहिए आप बिल्कुल बिगिनर हैं तो जाके हम आगे का step करेंगे अगर आप बिगिनर हैं तो आपके लिए बहुत important है कि चीज को समझना हमने यह भी शीख लिया कि कैसे हमको pin drive के अंदर window को बुटेबल बनाना उसारा कुछ हम लोग सीख चुके हैं अब बारी आती है window format करनी कुराने window को हटा कर एक नया window कैसे install क करें तो यह काम करने से पहले कुछ साउधानी है जो मैं आपको पहले बता दूं कि आपको कोई problem ना हो आपको कुछ नुक्सान ना हो इसलिए मैं सारी चीज़ बता रहा हूं वीडियो को इसकी बिल्कुल भी नहीं करना है main topic चला रहा हूं अब देखिए आगे तो हम लोग इसमें क्या है कि जो बिंडो हमारा होता है जो बिंडो का स्वाप्टेर इंस्टॉल होता है किस भाग में इंस्टॉल होता है हार्डिस के किस भाग में इंस्टॉल होता है देखिए जो बिंडो होता है हमेशा जो है शी पार्टिशन में इंस्टॉल होता है जो लोकल डिस्क हमारे C होती है, OC के अंदर जो हमारा window होता है, वो install होता है अब एक छी ध्यान देना है कि window जो हमारा C के अंदर होगा, हम जब window installation करने जाएंगे तो क्या होगा कि इसके अंदर जितना भी सब कुछ material है, यह सब चीजे जो हैं या कुछ भी हम रखे हैं, या जो भी पहले से software हो गएरा, इसमें install हो सारे के सारे software हमेशा के लिए delete हो जाएंगे, चुकि हम लोग window को format करेंगे और एक नया window डालेंगे जैसे आपने बहुत सारा software इस्टाल किया होगा अपनी PC के अंदर Photoshop हो गएरा नहीं तो आप बिल्कुल भी format मत करेंगे, यह मैं उनके लिए बता रहा हूँ जिनको format करना है window, तो window कैसे format करना है, चोकि हम लोग video eating का काम सीखना शुरूम कर रहे हैं, तो video eating सुरूम करने से पहले उसका software कैसे install करना है, कैसे window install करना है, कैसे format करना है, ओ सारा चीज हम लोगो step by step करना शुरूम करें, लेकिन अगर आपके PCM कुछ important software है, जो आप install नहीं कर सकते हैं, या काम की चीज है, तो आप अपने PC को format न करें, वीडियो देखके आप knowledge रखिए, ताकि आपको भविस में कभी भी format करना पड़ा window, चाहिए अपना या किसी दूसरी का, तो मेरा वीडियो देखके आराम से आप format करना चाहते हैं, नए सीरी से काम सुरू करना चाहते हैं, मतलब कोई दूसरा software हो गयरा install करना है, तो बाद में कर सकते हैं, लेकिन अभी हम लोग जो तयारी करें, वो वीडियो इर्टिंग का, जो सॉप्टेर है, इडियस उसको इंस्टॉलेशन की तरफ जा रहे हैं, जब सॉप्टेर हमारे पास इंस्टॉल हो जाएगा, हम लोग सॉप्टेर भी फ्री में कुछ ठीक है, आपने इसमें बहुत मटेले रख दिया, आपका कुछ इंपॉर्टेंट चीज रख दिया, आपने गलती से इसमें रख दिया हुआ है, इस टॉरिस समझ कि भाई, चलो एभी तो जगह है, इसमें खाली हमने रख दिया है, तो होगा क्या की चलते-चलते, मैंने मेटे में सतले की अपकर सब्सकांजी के अधरी रख दिया है, सारे है इसमें आपके के में सारे आप करो सकते हैं, दो सर बियू और अब अधर ही दिलीट होगा तो सी के अंदर इंस्टोल करेंगे बाकी अधर पार्टिसन में हमारा कोई इस्टाली नहीं होता आफ को आडी है इसरी के अपको आलग स्सिझे लगा क्का या टेश्घल लागा कि रखा या विदों के से और दूसरी हार्डिस है, जिसमें डाटा हो गए रहा है, तो मैं कहूंगा कि आप उस हार्डिस को निकाल लेत और भी बेटर है, अगर आप सीखने के दौराने काम कर रहे हैं, बाकि अगर आप एक्सपर्ट हैं, अगर आप कोई सब चीज़ों के बारे में पता है, तो कोई इ कितनी है, सारा कुछ आपको नोट कर लेना है, मतलब एक आपको पहचान बना लेनी है, कि हमको आगे जब विंडो फार्मेट करना है, तो हमको अपने उसी डिस्क को फार्मेट करना है, जिसके अंदर विंडोज है, ना कि कोई दूसरा जिसे मानले, अगर आप ये चीज़ बता रहा हूं कि आपको कोई नुक्षान ना हो, नालेज के साथ साथ में आपको सेप्टी भी दे रहा हूं, सिकोटी भी दे रहा हूं, कि आपका कोई भी प्रॉब्लम ना हो, निगेटिव पास्टिव दोनों चीज़ बता रहा हूं, सेप्टी के लिए हमको एगी नोट कर है वो सीधे सीधे 102 जीबी का है तो मेरी पहचान हो गए मैंने इसको नोट भी कर लिया जब हम विंडू फार्मेट करेंगे तो हम सीधे हराव की अपनी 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 कंपनी होता है जैसे √ कोई कर फॉपर Ki- selv के सबसे वोपर prop plug की भी बोलते हैं लेकिन बिगिनरगे के लिए बता दूं, न की तुव के इस करके इसी तरीके 12 बटम होगा इसमें से कोई एक ही बटम होगा जिससे आपका केंप्यूटर बूट होगा अब इसकी हमको जरूरत पड़ेगे जब हम लोग बिंडो इंस्टॉलेशन करने जाएंगे को यह पता होना चाहिए कि हमारा जो केंप्यूटर है वो किस बटम से बूट होगा क्योंकि हमको उसी बटम को प्रेस करना पड़ता तब जाकि हमारा केंप्यूटर बूट होता है तब जाकि उसमें हम बिंडो इंस्टॉल कर पाते हैं अगर बूट की आपको पता नहीं होगा तो आप आगे कुछ भी नहीं कर पाएंगे आप परिशान हो जाएंगे तो इसलिए मैं बता दूँ कि आपको बूट की कैसे पता करना है इस सारी चीज़ आपको पहले करने ला बिंडो फार्मेट करने से पहले ही कर लें आप चाहे काम कंप्यूटर में भी कर सकते हैं आपको गूगल में जाना है ठीक है आप फला माडल नंबर बूट की तो इस तरीके से आपको इसमें लिखना है बूट की लिखकर सर्च करेंगे तो आपके सामने अब जैसे बूट की में किसी का यह फ़न भी हो सकता है जाद तर जो है इस तरीके से वहां पर आपको बूट की मिल जाता है तो आपको बूट की को न क्या है कई बर क्या होता जब computer चालूम होता है इस्टार्टिंग में तो डिस्प्ले पे पुछी सेकंड के लिए आता है वहां पे कुछ उसका लोगो आता है नीचे पटी रहती है उस पर लिखा रहता है function की setup के लिए boys के लिए boys setup और एक लिखा रहता बूट की तो जो बूट पहले समझिए बहुत आसान है कोई दिक्कत नहीं बस आपको Google में ही search करना है मान चली आपका computer है आपको नहीं पता चल रहा है कि हमारा computer जो है किस company का है तो आपको चले जाना है CPU जो नीचे बकसा होता है डबबा होता है जिसको में लोग CPU की नाम से कहते हैं जो TV होता हो मान होती है उसमें क्या होगा कि जो motherboard होगा उस पर उस company का नाम लिखा होगा जिस company का आपका motherboard होगा उस company का नाम वहां पर लिखा मिल जाएगा और उसका model नंबर भी उसी पर लिखा मिल जाएगा जैसे मेरे case में क्या है मेरा जो भी motherboard है वह है gigabyte का 81 अगर मैं अपने motherboard को देखू तो हमारे सामने आ जाएगा तो हमारा जो बूट की मिलेगा वह मिलेगा 12 है चुकि अभी हम जिस सिस्टम से वीडियो बना रहे हैं वह हमारा गिगावाइड का है जिसमें जब बूट की होता है वह यह फ-12 है तो आपको यह चीज नोट कर देना है पहला क्या कि आपको यह चीज पता कर लेना है कि हमारा जो पार्टिसन सी वाला जिसके इंदर हम बिन्डो डालेंगे उसकी टोटल साइज क्या है मतलब जो लास्ट में लिखा रहे हैंगा कि यह समझ में आये चुकि विंडो चड़ाने के तो हजारों वीडियो आपको यूटूब पे मिलेंगे लिखिन कोई इस तरीके से आपको समझाया नहीं होगा यह मेरा दावा है आप जाके चेक करके आई मैं इगर फिर कहना चाहता हूँ अगर आप एक्सपर्ट हैं अगर आपको मेरी बीडियो बोरिंग लग रहे है तो खुड़ दीज़ी मैं यह वीडियो बिग्रन लोगों के लिए बना रहा हूँ जो बिल्कुल बिग्रन उनके लिए बना रहा हूँ अगर आप भी इंटेस्ट रखते हैं इस तरीके एक जानकाई है उसका बूट की क्या है तो अब हम चलते हैं बिंडो फार्मिट करने के लिए हमने सारी जानकारी कर लिए तो देखिए अब हम बिंडो जो फार्मिट करने जा रहे हैं तो हमको अब क्या करना होगा जो हमारा laptop फार्मिट कर रहे हैं, चाहे computer फार्मिट कर रहे हैं, बिल्कुल सेम प्रोसेस होगा, बिल्कुल सेम इस्टे पाएगा, सब कुछ सेम ही होगा, मैं भी अपने pen drive को अपनी computer के USB port में लगा रहा है, अब दिखिए, जैसे ही मैंने computer के USB port में अपना pen drive लगा दिया, जिसके अंद सट डाउन, function से सट डाउन करना, यहां पर जाएंगे, तो आपको यहां पर मिलेगा, restart करना है, या सट डाउन करना है, ठीक है, अब जब आप सट डाउन कर लेंगे, तो इसमें क्या है कि आपका computer बंद हो जाएगा, मैं भी नहीं कर रहा हूं, चो कि मैं करूंगा, तो मेरा मैंने बताया कि आपका जो boot key होता है, उस boot key को आपको press करते रहना है, चुकि अब हमको जरूरत है हमारे computer को, हमारे laptop को boot कराने, USB port में हमारा pin drive लगा हुआ है, हमने computer को बंद कर दिया, या हमने computer को बंद करके फिर से उसको आन किया, बंद होके आन होगा, या restart होगा, तो हम क केस में मैंने बताया कि मेरा जो motherboard है, वो ये T1 का gigabyte का board है, जिसका boot की यफ 12 है, तो मैं क्या करूंगा लगातार, computer जैसे चालूंगा, मैं लगातार अपने keyboard से यफ 12 दबाना शुरू करूंगा, और मैं अपने keyboard से यफ 12 तब तक press करता रहूंगा, जब तक कि हमारे computer पे